आप सभी का इस वीडियो में नमस्कार। और इस वीडियो में मैं बात करूंगा दो फंक्शंस के बारे में जो कि फाइनेंस और परचेज डिपार्टमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्मॉल एंड लार्ज। स्मॉल का मतलब है lowest, second lowest, third lowest. जब आप वेंडर सेलेक्ट करते हैं परचेज डिपार्टमेंट में तो प्राइसेस को देखा जाता है, कंपेयर किया जाता है कौन है लोएस्ट प्राइस, कौन है सेकेंड लोएस्ट प्राइस और कौन है थर्ड लोएस्ट प्राइस। उसी तरह आपने पुराने हिंदी पिक्चरों में देखा होगा कि नीलामी होती है, बोली लगती है कि बड़े-बड़े बंगलों कितने प्राइस पे बेचे जा सकते हैं। वहां पे हाईएस्ट बिडर कौन है, सेकेंड हाईएस्ट कौन है, थर्ड हाईएस्ट कौन है। अब फॉर्मूला दिखाने से पहले एक सवाल लोगों के मन में आता है कि स्मॉल और मिन में क्या डिफरेंस है, लार्ज और मैक्स में क्या डिफरेंस है। तो आइए देखते हैं कि क्या-क्या डिफरेंसेस है एक एग्जाम्पल के जरिए। सबसे पहले मैंने एक छोटा सा डेटा लिया है जिसमें एक काम के लिए मैंने अलग-अलग वेंडर से कोटेशंस मंगवाए हैं कि आप कितना पैसा लोगे और ये काम करके मुझे दोगे। अब अगर आप मिन का इस्तेमाल करते हैं तो सिर्फ आपको लोएस्ट ही मिलेगा, सेकेंड लोएस्ट की प्राइस आपको मिन फॉर्मूला नहीं दे सकता है। उसी तरह अगर पूछा जाए कि हाईएस्ट प्राइस क्या है तो उसके लिए आप मैक्स इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहां पर मुद्दा है कि L1 और L2 यानी कि लोएस्ट और सेकेंड लोएस्ट कैसे निकाला जाए। तो अगर आप देखो इन सारे चारों प्राइसेस में लोएस्ट प्राइस इज 22.1, लेकिन सेकेंड लोएस्ट है 23.4, राइट? तो आइए देखते हैं फॉर्मूला कैसे बनाया जाए। स्मॉल, मैंने इस पूरे डेटा को चूज कर लेना है। ऐसा क्यों? बिकॉज मुझे पैरामीटर के तहत कहा गया है कि अरे चूज कीजिएगा। वापस दिखाता हूं, अरे। अब के का मतलब है वो डिजिट, अगर 1 है तो लोएस्ट, 2 है तो सेकेंड लोएस्ट, 3 है तो थर्ड लोएस्ट। अगर मुझे लोएस्ट चाहिए तो मैं लिखता हूं 1 और ब्रैकेट्स को कर देता हूं क्लोज, एंटर। अब ध्यान रहे कि क्योंकि आपने डॉलर नहीं लगाया है तो अगर सिंपल कॉपी पेस्ट करेंगे तो गलत आंसर मिलेगा आपको। तो यही फॉर्मूला को मैं पूरा कॉपी करता हूं अंदर से, एस्केप, वापस double click on the next cell, control V, और यहां पे मैं लिख देता हूं 2, एंटर। तो देखा लोएस्ट और सेकेंड लोएस्ट। ऑब्वियसली जब आप मेरे वीडियो को देखेंगे जहां डॉलर का इस्तेमाल किया गया है तो ये एक ही फॉर्मूला लिखकर आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि एक बेसिक वीडियो है ऑन स्मॉल एंड लार्ज, इसलिए मेरा फोकस रहेगा ऑन स्मॉल एंड लार्ज। अब बारी आती है लार्ज की।
अगर आपने पूरा डेटा चूज करके फिर कह दिया है वन, इसका मतलब हाईएस्ट, मैक्सिमम। लेकिन अगर आपको सेकेंड हाईएस्ट चाहिए तो आपने लिखना है वही फॉर्मूला दोबारा लार्ज, डेटा को करना है चूज और उसके बदले में लिख देना है टू, यानी कि के की जगह पर टू, एंटर। तो ये आपका बन गया सेकेंड हाईएस्ट। अगर आप थोड़े एडवांस यूजर्स हैं Excel के और डॉलर की जानकारी रखते हैं तो मैं आपको ये भी दिखाता हूं कि ये फॉर्मूला को मैं डायनामिक कैसे बना सकता था। मैंने दोनों रेड सेल्स पे लिख दिया वन एंड टू, सेम नीचे वाले टेबल में भी। फिर मैं लिख देता हूं स्मॉल। अब अरे को चूज इस तरह करता हूं कि ये साइडवेज मूव ना करे, लेकिन नीचे जाने की काबिलियत उसमें हो, ताकि जब मैं इस फॉर्मूला को कॉपी पेस्ट करूं तो अगले रो का डेटा उठाया जाए। तो उसे करने के लिए मैंने सी के पहले डॉलर रखना है और एफ के पहले डॉलर रखना है। मैंने डॉलर्स के ऊपर अलग सा वीडियो बनाया है, अगर ये क्लियर नहीं है तो प्लीज उसे देखें और फिर इस वीडियो में आए। दूसरी तरफ मैं के के रूप में ये सेल को चूज करता हूं और ध्यान रहे ये सेल राइट की तरफ तो जाए लेकिन नीचे ना जाए, और इसे इंश्योर करने के लिए मैं फोर के पहले डॉलर रख देता हूं। ये थोड़ा एडवांस टेक्निक है, प्लीज वापस दोहराऊंगा, डॉलर के फॉर्मूला को जरूर देखें, इसे कहा जाता है सेल रेफरेंसिंग। और अगर आपने ऐसा फॉर्मूला लिख दिया तो एक ही फॉर्मूला से सारे आंसर आपके सामने, राइट। तो डॉलर की वीडियो देखने के बाद ट्राई कीजिए क्या आप ऐसा ही फॉर्मूला अगले सेल के लिए लार्ज के रूप में लिख सकते हैं या नहीं। ये था small and large for people in finance and accounting, और ये सारे हैं इनके एप्लीकेशंस।